असलावनेकम तहलका टीवी न्यू स्टूडियो से मैं हूँ रजीताईर शामिल करते हैं हेड्लाइन्स साबिक सदर आसिफ ली जर्दारी 18 मा की खुदसाखता जलावतनी के बाद वतन वापस पहुँच गए क्राची में कारकुनों की जानेच से शांदार इस्तक्बाल सरकारी जराइका बेद्रेग इस्तमाल आसिफ ली जर्दारी की आमत के दिन ही उनके क्रीबी साथी के दफातर पर च्छापे रेंजर्जर्ज ने तीन दफातर पर च्छापों के दुरान एम रिकार्ड कबजे में ले लिया डी जी आई एसाई जर्नल नवीद मुखतार ने आज अपने होदे का चार्ज संबाल लिया वजीर आजम से मुलाकात मुल्की स्लामती के अमूर पर तबादल ले खिया कराची में रेंजर्जर्ज इन एक्शन मश्कूप सरगर्मियों में मुल्विस मुताइदा कोमी मुमिट के कारकुन गृफतार गार्डन के लाके से जमीन में छुपाया गया असला बरामद एक जानिब तलौर के शिकार के लिए अर्बी शिकारियों को खुली चुटी दूसरी जानिब वजीर आजम की हदायत पर तलौर की अफजाशे नसल के लिए 25 करोड पे जारी कर दिये गए पाकिस्तान जनूबी एशिया में तालीम पर खच्च करने वाले ममालिक में से बारत, बंगला देश, बोटान, मालडीप और नीपाल से भी पीछे हैं युनेस्को की रपोर्ट ने हुकमरानों की कारकर्दिगी पर सवाल या निशान कड़ा कर दिया वजीर आजम नवाज शरीफ ने इंतहाई चाल्याकी से एकी तीर से कई शिकार कर लिए नवाज लीग पिपर्स पार्टी और एमकियम की खुआशात पाया ये तकमीर तक पहुँच गए आसिफ अली जर्दारी की वतन वापसी के पीछे की कहानी तैकिकाती साफी असद खरल के तहल का खेद इंकिशाफात सामने आ गए अक्वाम मताइदा के सेक्टरी जनरल बांकी मून ने बाग बर्द मसायल हल करने की पेशकाश कर दी दोनों ममालिक के दरम्यान कंट्रोल लाइन पर बढ़ती हुई कशीद जी पर तश्वीश का इजार किया गीत हो या गदल मलका तरन्नम की आवाज कानों में रस गोलती है मलका तरन्नम नूर जहां को बिच्छे सोला बरस बीट गए मगर उनके सुनिले गीत आज भी लिली जज़बे को बेदार कर रहे है पाकिस्तानी फिलम बालो माही का आफिशियल ट्रेलर जारी हाली वुड के माया नाज अदाकार लियाम नैसन की संसिनी और ड्रामे से बरपूर नई फिलम ए मॉंस्टर काल का नया क्रेवल जारी कर दिया गया हेडलाइंज आपने मुलाइजा की खबरों की तफसील एक शौर्ट प्रेक के बाद न्यूस टूडियो में खुशामदीज सबसे पहले बात करेंगे साबिक सदर आसिफ अली जर्दारी आज पाकिस्तान वापस पहुंचे हैं वो डेड़ साल बैरून मुल्क क्याम पजी रहे खसूसी तियारे के जरीए कराची पहुंचे हैं आसिफ अली जर्दारी कमरा पीपल्स पार्टी के एहम रहनमा रहमान मलक और बाबर आवान भी थे बिलावल बुटो जर्दारी ने एक बियान में कहा है कि आज से राइवन्ट की उर्टी गिंती शुरू हो गई है उन्होंने मजीद कहा कि एक जर्दारी सब पर बारी है आसिफ अली जर्दारी के आमद से कबल ओल्ट टर्मिनल पर पीपल्स पार्टी के कारकुनों के दरमयान बदनजमी भी देखने में आई आसिफ अली जर्दारी 24 सब्बर को पार्टी के आरागीन असंबली से मुलाकात करेंगे 26 सब्बर को लाडकाना रवाना होंगे जहां वो 27 सब्बर को अपनी एलिया और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान बे नजीर बुटो शहीद की बरसी की तक्रीब से खिताब करेंगे वजीर आजम नवाजीर से नए डी जी आई एसाई लेफिलेंट जर्नल नवीद मुखतार ने मुलाकात की जिसमें उन्होंने मुल्की इसलामती के एम अमूर पर तबादला खियाल किया नाव मनतखिब डी जी आई एसाई जर्नल नवीद मुखतार ने आज अपने होदे का चार्ट संबाला इसलामबाद में उन्होंने वजीर आजम नवाज श्रीफ से मुलाकात की जिसमें मुल्की इसलामती के एम अमूर पर तबादला खियाल किया गया और अब बात करेंगे कुछ कराची में रेंजर्स की कारवाईों पर कराची में रेंजर्स ने एक बड़ी कारवाई करते हुए आसिफ अली जर्दारी के फरंट मैन के दफातर पर छापा मारा है जहां पे एम रिकार्ड कबजे में ले लिया और मतद्द अफराद को हरास्त में ले लिया गया रेंजर्स ने कराची के मुख्लिब मकामात पर आसिफ अली जर्दारी के फ्रंट मैन के दफातर पर च्छापे मारे इस दुरान एम रिकार्ट कबजे में ले लिया गया हाकी स्टेडियम के करीब दफ्तर में कारवाई में एडमन मनेजर जब के दिगर अलाकों में वाके दबातर में कारवाई के दुरान दो मजिद अफराद को अरासित में लिया गया कराची में रेंजर्स ने गार्डन के अलाके में कारवाई करके मतहदा कोमी मुविंट के दो अरकान को ग्रिफतार कर लिया जिनके उपर देशित करदी का शुबा है जबकि उनसे असला भी बरामद हुआ रेंजर्स ने शेर कायद में बदमनी पहलाने की एक और कोशिश नाकाम बना दी मुसद्का इतला पर गार्डन के अलाके में कारवाई करके दो मुझमान असकर खान और मुहम्मद अबास को ग्रिफतार कर लिया तरजमान रेंजर्स के मताबक दोनों का तालुक मुतहदा कोमी मुमिट से है जबकि मुझमान से बारी मिकदार में असला भी बरामद किया गया है तिलोर के शिकार के पीछे नई नई कहानिया सामने आने लगी है वजीर आजम की हदायत पर तिलोर की अफजाश नसल के लिए 25 करोड पे जारी कर दिये गए इन दिनों पाकिस्तान में कत्री शहजादों और अर्बी शहजादों की आमद और तिलोर का शिकार मोजब बहस है सवाल उठ रहे हैं कि नायाब परिंदों के शिकार की अजाज़त क्यूं दी जाती है हकूमत ने इसका जवाब तो नहीं दिया मगर इन नायाब परिंदों की अफजाश नसल के लिए इन डॉनमिट फंड काइम करते हुए 25 करोड पे जारी कर दिये गए जराय का कहना है कि तलोर की अफजाश के लिए रकम वजीर आजम की हदायत पर जारी की गई है जनूबी एशिया में तालीम पर खर्च करने वाले मुमालिक में पाकिस्तान, बारत, बंगला देश, बोटान, मालदीब और नीपाल से भी पीछे है यूनेस्को की रपोर्ट ने उकमरानों की कारकरदगी पर नया सवाल खड़ा कर दिया यूनेस्को की रपोर्ट के मताबक बंगला देश तालीम पर 2.38 फीसद, बोटान 5.35 फीसद, इंडिया 3.38 फीसद, मालदीब 6.2 फीसद, नीपाल 3.62 फीसद, सीरी लंका 1.93 फीसद, और पाकिस्तान 2.33 फीसद बजट का खर्च करता है सवाल ये है कि पाकिस्तान अपने से जुदा होने वाले मुलक बंगला देश से भी पीछे है जबके तालीम पर खर्च करने के मामले में पाकिस्तान, बोटान, इंडिया, मालदीब, नीपाल से भी कई दरजे पीछे है वजीर आजम नवाज शरीफ ने इंताही चालाकी से एक यी तीर से कई शिकार कर लिए आसिफ अली जर्दारी की वापसी पर उनके फ्रंट मैन के दफ्तर पर छापों के पीछे कहानी सामने आ गई नवाज लीग, पीपल्स पार्टी और MQM की खुआशात पाये तकमीर तक पहुँच गई सीनियर तैकिकाती साफी असद खरल के तैल का खेज इनकिशाफात सामने आ गए सीनियर तैकिकाती साफी असद खरल ने दावा किया है कि इनतहाई तजर्बाकार और तमाम मुल्की सविलियन और रस्क्री अदारों पर आहनी ग्रिफ्ट रखने वाले वजीर आजम नवाज श्रीफ ने इनतहाई चलाकी से एक ही तीज से कई शिकार कर लिये जिसका मकसद नैशनल एक्शन प्लान और कराची आपरेशन को मतनाजा बनाना है जो काफी अरसे से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के साथ MQM की देरीना खुआश थी असद खरल ने अपने ट्विटर अकाउंट्स पर ट्वीट्स करते हुए इनकिशाफ किया है कि रेंजर्स के आसिफ अली जर्दारी के फरंट मैन अनवर मजीद के ओमनी ग्रुप के दफातर पर छापों से बिलाखर कराची के आपरेशन के वाले से पीपल्स पार्टी के द बांकी मून ने पाकिस्तान और भारत पर जोर दिया है कि वो अपने खिलाफात मुजाकरात के दरिये हल करें अगर दोनों ममालिक चाहें तो हम किरदार अदा करने को त्यार हैं खैर मुल्की मीडिया के मताबिक आलमी अदारे के सेक्टी जर्नल के नाइब तर्जमान फरहान हक ने साफियों से गुफ्तकू में कहा है कि बांकी मून ने दोनों ममालिक के दरम्यान कंट्रोल लाइन पर बढ़ती हुई किशीदगी पर तश्वीश का इजार किया है सुरों की मलका मलका तरन्नम नूर जहां को बिछडे 16 बरस बीट गए मगर उनके सूरीले गीतों की गूंच आज भी फजाओं को मैका रही है बुले शा की नगरी कसूर के एक गरीब मौसीकार गराने में 1926 में एक बच्ची ने जनम लिया जिसका नाम अल्ला वसाई रखा गया ये बच्ची साथ बरस की उमर में ही फिल्म और थैटर की दुनिया में दाखिल हो गई अल्ला वसाई से ये बच्ची नूर जहां बनी और फिर मलका ए तरन्नम कहलाई नूर जहां ने क्याम पाकिस्तान से पहले डेट सो से जायद फिल्मी गीत काए और बारा खामोश फिल्मों समेथ सतर फिल्मों में अदाकारी भी की 1947 में बनने वाली फिल्म जुगनू में उन्होंने दिलीब कुमार के साथ काम किया सोर और ले पर महारत में इस अजीम गलोकारा को गजल गाईकी में भी यक्ता बनाया साथ दाईयों तक फन गाईकी के उफ़क पर च्छाई रहने वाली मलका ए तरन्नम नूर जहां आज हम में नहीं लेकर उनके गाई गीत हमेशा जिन्दा रहेंगे हाली वुड के माया नाज अदाकार लेयाम नैसन की ड्रामे से बरपूर नई फिल्म ए मौंस्टर काल का नया ट्रेलर जारी कर दिया गया इस फिल्म की कहानी एक ऐसे बच्चे के गित गूम रही है जिसे दियो हिकल खौफनाक बला उठा कर अपने साथ ले जाती है द्रुखतों में रहने वाली इस देशितनाक बला से बच्चा किस तरह निकलने में कामियाब हो गया ये देखने के लिए आपको कुछ इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि ये फिल्म आइंदा बरस छे जन्वरी को फाक्स फीचर्स के तहट सैनमा गरों की जीनत बन जाएगी निज्जरूम से फिल वक्त इतना ही मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट तहलका.TV